इन दोर में कोरोना कर्फ्यू तोडने वालों पर अब और सक्ती होने जा रही है यदि बिना काम के कोई घर से वाहर निकला और नियमों का उलंगन करता पाये गया तो उसे अब कुछ घंटे नहीं पूरी रात आइस्थाई जेल में बिताना होगी इसकी पुष्टी खुद कलेक्टर मनीस सिंग ने की है उन्होंने कहा कि अब जनता कर्फ्यू के नियमों को और भी सक्त किया जा रहा है कर्फ्यू का उलंगन करने वाले पूरे एक दिन के लिए आइस्थाई जेल जाएंगे पहले केवल शाम तक के लिए उलंगन करने वालों को जेल भीजा जा रहा था कलेक्टर ने कहा कि 30 अप्रेल तक इसी तरह की सक्ती रहेगी फिर सुबह से कुछ लोग नियमों का उलंगन करते पाए गए थे वे बिना काम के घरों से बाहर निकले थे उनकी ग्राफतारी की गई है हर थाना चेतर में ने लेकर जाने के लिए बस की विवस्ता भी की गई है उन्होंने बताया कि अभी इन लोगों को पकड़ कर सुबह से शाम तक रख कर छोड़ देते हैं लेकिन अब उन्हें पूरी रात जेल में बिताना होगी पुलिस ने बुधवार को जादतर को समझा इस देकर छोड़ दिया था लेकिन 226 लोगों को सिटी बस से आइस थाई जेल में भी भेज दिया था कुछ लोगों से उठक बैठक भी लगवाई जेल से इने रात में छोड़ दिया गया था हाला कि अब यदि ये नहीं माने तो पूरी रात जेल में बिताना होगी वहीं पश्यमी छेत्र इंदौर के एस पी महेश चंदर जैन ने गुरुवार सुबह से अपनी टीम के साथ अलर्ट मोट पर देखे उन्होंने पश्यमी छेत्र में जगए जगए जनता करफ्यू की इस्तिती गाज जायजा लिया अगर समझ में आएगी लोगों को तो फिर उनको रात बितारी पड़ेगी जेल में याज में पर रात ब स्सक्वा टूबार्ग्या उनको को जगए जगए 24 ईगए जगीूरा इन अरात के साथ जो चाम arguably के साथ जाऊईफड़ि जगईंud कि Prarak डान आयुर्वैद अपनाओ स्वस्त जीवन पाओ मदु मेह के रोगियों के लिए सबसे अच्छा एवं प्राकृतिक मदु मेह के रोगियों में ठकान को कम करें सभी प्रमुक मैडिकल स्टोर्स पर उपलब्ध है या हमें बॉट्स अप करें हमारा नंबर है 89828807159575616486 मारा पता है गांधी चौक वोर्ट बड़ा बज़ार और वर्णी कॉमप्लैक्स मजजित के पास कट्रा बज़ार सागर मद्ध प्रदेश